प्रदेश को पांचवा टाइगर रिजर्व मिलने की ओर वन विभाग प्रयासरत है। इसी को लेकर एक टीम गठित की गई है, जिसमें वन विभाग के सेवानिवृत्त अधिकारी, वर्तमान अधिकारी, साथ ही NTCA के सदस्य भी शामिल किए गए हैं। इस इस टीम का करौली और धौलपुर जिले का दौरा चल रहा है। सीसीएफ रणथंभौर tiger reserve सवाई माधोपुर सेडूराम यादव हमारे साथ हैं, इनसे जानते हैं किस प्रकार ये प्रक्रिया चल रही है और आगे इस दिशा में किस प्रकार के सार्थक नतीजे सामने आ सकते हैं।
इसके टाइगर रिजर्व के जो NTCA ने इन प्रिंसिपल अप्रूवल दी है, वो जो कंडीशंस लगाई उन कंडीशन की कंप्लायंस और इसके नोटिफिकेशन के जो प्रक्रिया है, नोटिफिकेशन करना है, कोर एयर बफर एरिया का आइडेंटिफाई करके और साथ ही साथ उसमें जो कुछ लीगल प्रक्रिया है उसके लिए किया जाना आवश्यक है और उसी के लिए राज्य सरकार ने एक कमेटी गठित की है। उसी राज्य सरकार की गठित कमेटी द्वारा कल करौली एरिया का विजिट की गई थी और आज धौलपुर एरिया का विजिट किया गया।
करौली में टाइगर का मूवमेंट अक्सर बना रहता है, इस दृष्टि से यह एक आशाजनक नतीजे सामने आ सकते हैं। क्या मानना है आपका इस
नहीं नहीं, बिल्कुल इस एरिया में टाइगर का पहले से ही मूवमेंट है, धौलपुर में भी है, तो इसके हिसाब से ये पूरा लैंडस्केप मैनेजमेंट के हिसाब से इसको टाइगर रिजर्व karauli-dholpur को बनाया जाना बहुत ही टाइगर एज वेल एज पूरा फ्लोरा एंड फोरा के कंजर्वेशन के लिए अच्छा परिणाम रहेंगे इसके।
किस तरह से प्रक्रिया आपकी और आगे बढ़ेगी, किस तरह आगे और चरण क्या है इसके?
नहीं, अभी तो ये जैसे फील्ड विजिट के बाद में ये जो कंप्लायंस करने वाली है उसकी रिपोर्ट जाएगी NTCA में, और अभी इसमें जो बफर एरिया में जो ग्राम सभाएं हैं उन ग्राम सभाओं से भी एक बार कंसल्ट किया जाएगा और उसके बाद में नोटिफिकेशन का प्रस्ताव पेश बना के गवर्नमेंट ऑफ Rajasthan को प्रस्तुत किया जाएगा। फिर गजट नोटिफिकेशन होगा, तो गजट नोटिफिकेशन के बाद में ही टाइगर रिजर्व एक्चुअल में अस्तित्व में आएगा।
टीम अभी दौरे पर है, यह अपनी रिपोर्ट सौंपेगी और इसके बाद NTCA की टीम एक बार फिर से अध्ययन करेगी और इसके बाद में सब कुछ ठीक रहा तो यह सौगात मिल सकती है। वन विभाग से करौली के लिए अच्छी खबर है। Manoj Jain, first India news, Karauli.